जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। क्या हाल चाल है बेटे आप लोगों के? आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे और आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के हम अपनी क्लास को आगे स्टार्ट करते हैं। Income under the head of a salary का हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका क्या? परक्यूजिट। यानी जब हम परक्यूजिट की बात करते हैं तो परक्यूजिट को हम लोग कहते हैं अनुलाभ। क्या कहते हैं भाई? अनुलाभ। और ये जो अनुलाभ है हम इसे फैसिलिटी भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चे? फैसिलिटी भी कहते हैं। और फैसिलिटी की जब हम बात करेंगे तो फैसिलिटी को कहा जाता है सुविधा। क्या कहा जाता है? सुविधा। देखिए ज़रा ध्यान से, जब आप अलाउंसेस और परक्यूजिट की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो? अलाउंसेस और परक्यूजिट की जब आप बात करते हो तो अलाउंसेस आपको कैश में दिया जाता है। अलाउंसेस आपको कैसे पे दिया जाता है? कैश में दिया जाता है। लेकिन जब हम परक्यूजिट की बात करते हैं या सुविधा की बात करते हैं तो इसमें आपको कोई भी कैश नहीं मिलेगा। आपको कोई भी कैश नहीं मिलेगा, बल्कि वो सामान आपको मिलेगा। वो सामान आपको क्या होगा? मिलेगा। भाई सुविधा का मतलब क्या है? जाके इस्तेमाल करो। बात क्लियर हो गई। तो अब इसी सुविधा, इसी परक्यूजिट को हमको तीन भागों में पढ़ना है। कितने भागों में पढ़ना है भाई? तीन भागों में पढ़ना है, जिनमें सबसे पहला पोर्शन है आपका taxable for all employee, taxable for all employee, और दूसरा क्या है आपका tax free for all employee, और तीसरा आपको पढ़ना है taxable for the specific employee. अब ये देखिए स्पेसिफिक एम्प्लॉय क्या होता है, पहले इसको समझो फिर आगे कुछ बात करेंगे। देखिए ध्यान से, जब हम स्पेसिफिक एम्प्लॉय की बात करते हैं तो स्पेसिफिक एम्प्लॉय के लिए आपको दो कंडीशन पढ़नी पड़ेगी, और दो कंडीशन में से कोई भी एक कंडीशन अगर फुलफिल हो गई उस एम्प्लॉय को लेकर तो आप ये कहेंगे कि सर ये आपका क्या है, स्पेसिफिक एम्प्लॉय है। नंबर वन कंडीशन क्या है कि आपके पास मोर देन 20% वोटिंग पावर होना चाहिए। आपके पास मोर देन 20% क्या होना चाहिए, वोटिंग पावर होना चाहिए, या आप 20% के शेयर होल्डर होने चाहिए। अब भाई शेयर होल्डर हो गए 20% के तो सीधी सी बात है आपकी वोटिंग पावर भी कितनी हो गई, 20% हो गई। या फिर आपका जो ट-, आपकी जो ग्रॉस सैलरी है, आपकी जो क्या है बच्चे, ग्रॉस सैलरी है, वो आपकी 15,000 से ज़्यादा होनी चाहिए, मतलब कम से कम 50,000 होनी चाहिए। तो इन दोनों कंडीशन में से अगर कोई एक कंडीशन फुलफिल है आपके साथ, it's mean you are the विशिष्ट कर्मचारी, यानी you are the specific employee. बात क्लियर हो गई। अब स्पेसिफिक एम्प्लॉय ध्यान से समझना, जब आप परक्यूजिट की बात करते हो यानी सुविधा की जब आप बात करते हो तो बेटा सुविधा कर्मचारियों की सैलरी के आधार पे दी जाती है, याद रखना इस बात को।
सुविधा कर्मचारियों की किसके दी जाती है बेटा? सैलरी के आधार पर दी जाती है। एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे एक बार क्या हुआ कि मैं ऑडिट करने गया एक फर्म में, तो जब हम ऑडिट करने जाते थे, जैसे ही हम पहुंचते थे तुरंत हमारे लिए चाय नाश्ता आता था। तुरंत चाय नाश्ता किया, चाय नाश्ता के बाद एक घंटा दो घंटा हम लोगों ने काम किया, बाउचिंग किया, वेरिफिकेशन किया। बारह बजने से पहले पहले हमारे पास प्यून आ जाता था कि सर बताओ क्या खाओगे आप। और जो खाना है, ऐसा नहीं कि खाली दाल चावल रोटी, जो सर आप कहो, जिस होटल से कहो उस होटल से हम सामान लेकर आएंगे। यानी वो हमको क्या दे रहे हैं? सुविधा दे रहे हैं। और ये सुविधा क्या सिर्फ हमें मिलती थी या सबको मिलती थी? सिर्फ उन लोगों को मिलती थी जो ऑडिट करने आ रहे हैं, यानी एम्प्लॉइयों की कैटेगरी के आधार पर, व्यक्तियों की कैटेगरी के आधार पर आपको सुविधा कंपनी क्या करती है, देती है। अगर कोई कर्मचारी दस बारह हजार का एम्प्लॉय है तो उसको घर नहीं दे, उसको फ्लैट नहीं देगी रहने के लिए, उसको फोर व्हीलर नहीं देगी आने जाने के लिए। हाँ, ऐसा कर्मचारी जो दो लाख तीन लाख रुपया महीने का उठा रहा है तो कंपनी उसको फ्लैट भी दे सकती है, उसको गाड़ी भी दे सकती है, उसको लैपटॉप भी दे सकती है। तो यानी जैसी आपकी पोस्ट उसी आधार पे आपको क्या मिलेगी बच्चे, सुविधा मिलेगी। इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? इतनी बात समझ में आ गई। तो अब यहां पर दो चीजें आपको समझनी है। ये जो सुविधाएं हैं, पहली बात तो ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएंगी, पहली कंडीशन ये। ये जो आपको सुविधाएं दी जाएंगी वो कैसे दी जाएंगी? आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएंगी, या फिर इन सुविधाओं के बदले आपको थोड़ा सा पैसा देना पड़ेगा। यानी ये जो आपको फैसिलिटी दी जा रही है, या तो आपको कैसे मिलेगी, फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी आपको कोई भी पैसा देने की जरूरत नहीं है, या फिर आपसे बहुत नॉमिनल चार्ज लिया जाएगा, बहुत नॉमिनल चार्ज। आप इतना नॉमिनल चार्ज देंगे जितना आप इमेजिन नहीं कर सकते। दुनिया से हजार रुपया लिया जा रहा है, आपसे सौ रुपया दो सौ रुपया लिया जाएगा। जैसे भाई अगर आप किराए के कमरे में रहते हैं, ठीक है, तो मिनिमम एक कमरे का किराया कितना होगा? एक एक कमरा, लेटरिन, बाथरूम, किचन कितना होगा मिनिमम बताइए? तब दो हज़ार पंद्रह सौ तो होबे करेगा, दो हज़ार पंद्रह सौ तो होगा, यानी पंद्रह सौ से कम तो नहीं होने वाला है, सही है ना? लेकिन अगर आप पुलिस क्वार्टर की बात करो, जहाँ पे पुलिस लोग रहते हैं, पुलिस भाई साहब लोग रहते हैं, पुलिस लाइन की अगर आप बात करो ना, उन पुलिस वाले भैया से पूछो कि भैया ये जो आपको तीन कमरा मिला है, ये जो किचन बाथरूम लेटरिन मिला है, इसका कितना पैसा सरकार आपसे लेती है? तो वो कहेंगे सौ या दो सौ रुपया।
क्या कहेंगे? सौ या दो सौ रुपया। तो नॉमिनल चार्ज हो गया कि नहीं हो गया? सौ दो सौ रुपया में क्या हो रहा है यार? ठीक है, तो बात समझ में आ गई। तो जो आपको फैसिलिटी दी जाएगी या तो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जाएगी या तो आपसे नॉमिनल चार्ज में आपको लिया जाएगा। इतना बात समझ में आ गया। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो मैंने क्या कहा कि टैक्सेबल फॉर ऑल एम्प्लॉय। अब ऑल एम्प्लॉय में नॉर्मल एम्प्लॉय और स्पेसिफिक एम्प्लॉय, एम्प्लॉय तो दोनों हैं, लेकिन नॉर्मल में क्या कंडीशन और स्पेसिफिक में क्या कंडीशन है अभी बताया। स्पेसिफिक मतलब ट्वेंटी परसेंट वोटिंग पावर या फिर पचास हजार से ज्यादा, और अगर दोनों कंडीशन नहीं फुलफिल हो रही है तो आप क्या बन गए? नॉर्मल एम्प्लॉय बन गए। आप क्या बन गए? नॉर्मल एम्प्लॉय बन गए। इतना काम समझ में आया कि नहीं आया? आगे देखिए, फिर अगला पॉइंट क्या था? Tax free for tax tax free for all employee, सबके लिए फ्री होगा, चाहे स्पेसिफिक हो चाहे नॉर्मल हो, और सिर्फ उनके लिए टैक्स फ्री हो, उनके लिए टैक्सेबल होगा जो स्पेसिफिक है। अब वन बाय वन हम सारी चीजों को देखते हैं। सबसे पहले हम टैक्सेबल फॉर ऑल एम्प्लॉय की बात करेंगे। तो जब हम टैक्सेबल फॉर ऑल एम्प्लॉय की बात करेंगे तो इनमें कुछ पॉइंट आपको नोट डाउन कर लेने हैं, जिनमें सबसे पहला पॉइंट आता है आपका क्या? Rent free accommodation. क्या है आपका? Rent Free Accomodation, जिसे हम कहते हैं निःशुल्क किराए का मकान। आज इसको लेकर हम आगे चर्चा करेंगे। दूसरा पॉइंट है आपका facility of accommodation provided in hotel, यानी होटल में रहने की आपको सुविधा मिल रही है। तीसरा पॉइंट है आपका valuation of accommodation, valuation of accommodation at a concessional rent, मतलब आपको जो कमरा दिया जा रहा है रहने के लिए, ध्यान से सुनिएगा, आपको जो क्या दिया जा रहा है, कमरा दिया जा रहा है रहने के लिए, उस उस कमरे का जो किराया है ना वो बहुत कम आपसे लिया जा रहा है। जैसे मैंने क्या कहा कि पंद्रह सौ तो मिलना ही मिलना है, आप कहीं पे भी रहिए, लेकिन आपसे सौ रुपया दो सौ रुपया लिया जा रहा है, इसीलिए लिखा है valuation for accommodation at a concessional rent, मतलब रियायती किराए पर रहने के लिए मकान की सुविधा का मूल्यांकन। पहले वाले पॉइंट में आपसे कोई पैसा नहीं लिया जा रहा है, लेकिन दूसरे वाले पॉइंट, तीसरे वाले पॉइंट में आपसे कुछ पैसा ले लिया जा रहा है। बात क्लियर हो गई बच्चे? चौथा वाला पॉइंट है इंटरेस्ट फ्री या फिर कंसेशनल रेंट। इंटरेस्ट फ्री या फिर क्या आपका कंसेशनल इंटरेस्ट लोन। जैसे अगर आप बैंक से जाओ लोन लेने के लिए तो आपसे कहेंगे कि भैया हमको दस परसेंट इंटरेस्ट पे आपको लोन मिलेगा। आपको कितने परसेंट पे इंटरेस्ट मिलेगा? दस परसेंट पे। लेकिन अगर सोचो कोई बैंक का कर्मचारी बैंक से लोन ले तो क्या उसको भी दस से दस परसेंट पे ही लोन मिलेगा? क्या उसको भी दस परसेंट पे ही लोन मिलेगा? नहीं सर, उसका लोन हो जाएगा मान लो पाँच परसेंट। तो ये पाँच परसेंट का बेटा कंसेशन हुआ कि नहीं हुआ? पाँच परसेंट का कंसेशन, कंसेशन यानी छूट हुई कि नहीं हुई? तो इस छूट का भी हमको मूल्यांकन करना है। बात क्लियर हो गई बेटा इतना। अगला पॉइंट है आपका use of the movable assets, यानी एम्प्लॉयर आपको लैपटॉप देगा, घड़ी देगा, गाड़ी देगा, तो मूवेबल एसेट्स यानी जो मूव की जा सकी एक जगह से दूसरी जगह, उसके लिए आपको आ, क्या कहते हैं, उसका वैल्यूएशन आपको करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। अगला पॉइंट है ट्रांसफर ऑफ मूवेबल एसेट। ध्यान से सुनना, यूज वाले में ओनरशिप एम्प्लॉयर के पास होती है, यूज वाले में ओनरशिप किसके पास रहती है? एम्प्लॉयर के पास रहती है, लेकिन ट्रांसफर वाले में ओनरशिप ही ट्रांसफर हो जाती है। ओनरशिप क्या हो जाती है आपकी? ट्रांसफर हो जाती है। यही डिफरेंस है यूज वाले में और ट्रांसफर वाले में, लेकिन वैल्यूएशन दोनों का सीखना है हमको। लास्ट, फिर उसके बाद अगला पॉइंट क्या है आपका? लास्ट तो नहीं है, लेकिन देखो क्या है, कहता है facility of the breakfast and food. ये जो नाश्ता वास्ता की सुविधा मिल रही है इसका भी हमें वैल्यूएशन करना है। फिर गिफ्ट एंड वाउचर, इसकी भी बात करेंगे। क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी, इसकी भी बात करेंगे। क्लब फैसिलिटी, इसकी भी बात हम करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो हमें बात करनी है वो है, हमें करनी है आपकी क्या, Rent Free Accomodation. बहुत ध्यान से ये डायग्राम आप लोगों को बना लेना है। Rent Free Accomodation, ध्यान से सुनना। अब Rent Free Accomodation में कहानी क्या है, ध्यान से समझिए, आइए देख लेते हैं। तो जब हम Rent Free Accomodation की बात करते हैं तो यहां पर हमको ऐसे घर की कैलकुलेशन, जैसे आप समझो ये आपका क्या है, एम्प्लॉयर है, ये आपका क्या है बेटा, एम्प्लॉयर है, और ये आपका क्या है, एम्प्लॉय है। अब एम्प्लॉय को एक घर दिया जाता है, एम्प्लॉय को एक क्या दिया जाता है बेटा, घर दिया जाता है रहने के लिए, ठीक। एम्प्लॉय को एक घर दिया जाता है रहने के लिए, और ये घर किसके द्वारा दिया जाएगा सर, एम्प्लॉयर के द्वारा दिया जाएगा। ये घर किसके द्वारा दिया जाएगा, एम्प्लॉयर के द्वारा। तो जब ये घर एम्प्लॉयर के द्वारा दिया जाएगा तो आप सबसे पहला सवाल ये पूछना कि सर ये बताइए, who is the owner of house, who is the owner of house. अब आप कहोगे कि सर एक बात बताओ, इसका तो आंसर सबको पता है, अरे एम्प्लॉयर होगा, एम्प्लॉयर होगा उस घर का मालिक। तो मैं कहूंगा नहीं बेटा, आप गलत हैं, आप गलत हो सकते हैं। एम्प्लॉयर ओनर भी हो सकता है और एम्प्लॉयर उस घर को रेंट पर भी ले सकता है। एम्प्लॉयर उस घर का ओनर भी हो सकता है और उस एम्प्लॉयर उस घर का, उस घर को क्या ले सकता है, रेंट पर लेकर अपने एम्प्लॉय को दे दे। हो सकता है कि नहीं हो सकता है सर? हो सकता है। तो डायरेक्टली मत कहना कि सर ओनर, एम्प्लॉयर ही ओनर होगा, डायरेक्टली मत कहना, ठीक। पहला, पहला पॉइंट समझ में आ गया। दूसरा पॉइंट देखो, मैं पॉइंट आपको इसलिए बता रहा हूं ना क्योंकि इसी पॉइंट को दिमाग में रखते ही आपका ये जो डायग्राम अभी आपने कुछ देर पहले देखा था वो सारा डायग्राम आप समझ लोगे, ठीक। तो ये था एम्प्लॉयर को लेकर। अब दूसरा, अब बारी किसकी करेंगे हम, एम्प्लॉय की। तो जब हम एम्प्लॉय को लेकर चलेंगे तो एम्प्लॉय में आप सबसे पहले सवाल पूछना अपने आप से कि सर एक बात बताओ, ये एम्प्लॉय गवर्नमेंटेड है या ये एम्प्लॉय क्या है, नॉन गवर्नमेंटेड है।
अगर गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है, अगर क्या है, गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है, तो जो गाइडलाइन इशू किया जाएगा, जो क्या किया जाएगा आपका, गाइडलाइन इशू किया जाएगा, वो गाइडलाइन किसके द्वारा इशू किया जाएगा? गवर्नमेंट के द्वारा ही तो इशू किया जाएगा। मतलब सरकार जितना कहेगी उतना ही हम उससे टैक्स लेंगे, सरकार जितना कहेगी हम उससे उतना टैक्स लेंगे। क्यों? क्योंकि वो गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है। सारी कहानी जो होती है वो किसके लिए होती है? नॉन गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय के लिए होती है। सारी कहानी जो होती है वो किसके लिए होती है? नॉन गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय के लिए होती है। बात इतनी समझ में आई? अब सुनना, जब आपको ये पता चला कि ये नॉन गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है तो आप अपने आप से कुछ सवाल और पूछना। सबसे पहला सवाल कि ये जो घर आपको मिला है, ये घर डेकोरेटेड है या अनडेकोरेटेड है? सर ये क्या है, ये क्या है सर? डेकोरेटेड का मतलब होता है जहां पे आपको घर के साथ फर्नीचर भी मिले, जहां पे आपको घर के साथ क्या मिले, फर्नीचर। और अनडेकोरेटेड का मतलब होता है जहां पे सिर्फ आपको घर मिले, सिर्फ घर, चार दीवारी, दरवाजा, खिड़की, बस। और फर्नीचर का मतलब सोफा हुआ, बेड हुआ, एसी हुआ, वॉशिंग मशीन हुआ, तो ये सारे आपके क्या हो जाएंगे, डेकोरेटेड के पार्ट हो जाएंगे। बात क्लियर हो गई बेटा? डेकोरेटेड का मतलब ये मत सोचिएगा कि खाली पेंटिंग करवा लेना, खाली वॉलपेपर चपकवा देना, नहीं, फर्नीचर, फर्नीचर। ठीक है बेटा, बात क्लियर हो गई। ये सवाल समझ में आया? यानी अगर नॉन गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है तो सबसे पहला सवाल कि सर जरा बताओ घर डेकोरेटेड है या फिर अनडेकोरेटेड। और दूसरा सवाल कि सर ये जो घर है वो किस सिटी में बिलोंग करता है, ये जो घर है वो किस सिटी में बिलोंग करता है। सिटी का मतलब है बेटा यहाँ पे पॉपुलेशन से, इससे मतलब है आपके पॉपुलेशन से। अभी ये जितने सवाल मैंने यहाँ पे लिख रहा हूं उन सब के सवाल का आंसर दूंगा आपको, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई। अब आइए डायग्राम पे, जो डायग्राम हमने बनाया है, देखिए जरा ध्यान से। सबसे पहला सवाल कि जरा बताना, जरा बताना कि वो एम्प्लॉय है किसका, वो एम्प्लॉय है कौन। तो आपने कहा कि सर या तो एम्प्लॉय गवर्नमेंटेड होगा, या तो एम्प्लॉय क्या होगा आपका, गवर्नमेंटेड होगा, या तो एम्प्लॉय आपका क्या होगा, नॉन गवर्नमेंटेड होगा, यानी अदर एम्प्लॉय होगा। बात क्लियर हो गई। अगर गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है, ये बेटा अगर गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है तो घर किसका होगा, गवर्नमेंट का ही तो होगा। गवर्नमेंट कभी भी बहुत कम चांस है कि वो किराए पे कमरा लेती होगी, वो बनवा देती है, उसके पास पैसा है गवर्नमेंट के पास, क्योंकि पता है एम्प्लॉय आएगा जाएगा, एम्प्लॉय आएगा, आज यहाँ ट्रांसफर है, कल वहाँ ट्रांसफर है, परसों वहाँ ट्रांसफर है, किराया बहुत कम आपको देगा वो, वो आपको गवर्नमेंट खुद का अपना घर बना के आपको दे देगी, ठीक है। तो गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय के केस में जो भी टैक्स लेना होगा वो किसके अकॉर्डिंग लेंगे हम, as per the government guideline के अनुसार चलेंगे। किसके अकॉर्डिंग चलेंगे, as per the government guideline. ये लाइन समझ में आई कि नहीं आई? दूसरा जो हमें समझना है और वो ये है कि नॉन गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय के केस में, तो नॉन गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय के केस में अभी हम सिर्फ किस घर की बात करेंगे, डेको अनडेकोरेटेड घर की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे हम? अनडेकोरेटेड घर की बात करेंगे, यानी सिर्फ हाउस की बात की जाएगी, फर्नीचर की बात नहीं की जाएगी। सिर्फ किसकी बात की जाएगी? हाउस की बात की जाएगी। बात इतनी क्लियर हो गई। अब देखिए, तो अगर आप नॉन गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय हैं तो आप सबसे पहले ये पूछो अब अपने एम्प्लॉयर से, किसका घर है मालिक, किसका घर है? एम्प्लॉयर ने कहा मेरा घर है। एम्प्लॉयर ने कहा क्या, मेरा घर है। तो अगर आपका घर है, अगर क्या है आपका घर है, यानी house owned by the employer, फिर आप सवाल पूछना कि सर हम किस सिटी में रह रहे हैं, उस सिटी का पॉपुलेशन क्या है। तो अगर पॉपुलेशन 10 लाख से कम है, ध्यान से सुनना, अगर पॉपुलेशन क्या है 10 लाख से कम है, तो फिर जो आपको टैक्स देना पड़ेगा वो 7.5% ऑफ सैलरी देना पड़ेगा। क्या देना पड़ेगा बेटा? 7.5% ऑफ सैलरी देना पड़ेगा। और सैलरी का मतलब यहां पे किससे है, ध्यान से समझना। जब हम सैलरी की बात करते हैं तो सैलरी का मतलब है यहां पे आपके बेसिक सैलरी से, किससे? बेसिक सैलरी से, आपके डीए से, आपके बोनस से, आपके कमीशन से, और कमीशन के साथ साथ एक चीज बड़े ध्यान से देखना, all taxable allowances, all taxable allowances, यानी इन सब को हमें जोड़ना पड़ेगा। और इन सब को जोड़ने के बाद जो आपकी सैलरी आएगी उसका 7.5% हम उस केस में कैलकुलेट करेंगे जिस केस की पॉपुलेशन 10 लाख से कम है। सर मान लो पॉपुलेशन 10 लाख से 25 लाख के बीच में हो तो, पॉपुलेशन 10 लाख से 25 लाख के बीच में हो तो, तो उस केस में बेटा आपको 10% की सैल, 10% का टैक्स देना पड़ेगा। यानी Rent Free Accomodation में आपकी जो कैलकुलेशन होगी वो कितना परसेंट होगी आपकी, 10% होगी। कितना होगी आपकी, 10%। और मान लो सर ऐसी कोई आबादी हो जहां पे 25 लाख से ज्यादा की आबादी हो, तो उस केस में फिर कितना परसेंट, 15%। मतलब लेस देन 10 लाख।
तो कितना परसेंट? 7.5 परसेंट। दस लाख से पच्चीस लाख के बीच में टेन परसेंट, और एबव पच्चीस लाख कितना बेटा? पंद्रह परसेंट। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई? अब देखो आगे सर, ये तो उस कंडीशन में हम टैक्स लेंगे जिस कंडीशन में घर मालिक का होगा। और मान लो मालिक यानी जो हमारा एम्प्लॉयर है वो इतना अच्छा था कि उसने किराए पे मकान लेकर हमको दे दिया रहने के लिए, किराए पर उसने मकान मकान लेकर हमको दे दिया रहने के लिए, तो उस केस में दो कंडीशन है खाली। क्या? एम्प्लॉयर ने कितना रेंट पे किया, एम्प्लॉयर ने कितना रेंट पे किया, या फिर 15% of salary whichever is a less. मतलब उस केस में हम पॉपुलेशन को इग्नोर कर देंगे, उस केस में हम पॉपुलेशन को क्या कर देंगे? इग्नोर कर देंगे। आप चाहे जिस पॉपुलेशन में रहिए, एक लाख, दो लाख, पच्चीस लाख, कोई फर्क नहीं पड़ता। पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी, और सैलरी का मतलब क्या sir? Basic, DA, bonus, commission, all taxable allowances. Clear हो गया बेटा? अब सर एक बात और, ये तो उसकी बात हो गई जो डेकोरेटेड घर था। मान लो सर, सॉरी अनडेकोरेटेड घर था, अगर मान लो सर डेकोरेटेड होता, फर्नीचर वर्नीचर भी होता तो ठीक है। फिर एक सवाल पूछना, उस घर का मालिक कौन? सर उस घर का मालिक एम्प्लॉयर, माफ करना, उस फर्नीचर का मालिक कौन? सर एम्प्लॉयर। तो अगर एम्प्लॉयर उस फर्नीचर का मालिक है तो कितना percent? Ten percent cost of furniture. और मान लो सर उस फर्नीचर का मालिक एम्प्लॉयर नहीं है, फिर कोई दिक्कत नहीं है, जितना रेंट पे किया उतना ही आपकी सैलरी में क्या कर दिया जाएगा, जोड़ दिया जाएगा, यानी एक्चुअल रेंट पेड। बात क्लियर हो गई इतना? बात क्लियर हो गई बेटा? चलें आगे हम, चलो आगे देखते हैं। अब एक छोटा सा सवाल करते हैं और फिर उस क्वेश्चन के बाद आपके मन की जो व्यथा है, जो भी पॉइंट है आपके मन में, वो सारा का सारा क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। ठीक है, चलिए फिर आइए क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है कि एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर ए, एक बंदा है जिसका नाम क्या है, मिस्टर ए, और ये वर्किंग इन दिल्ली है, वर्किंग इन दिल्ली, और जिसकी पॉपुलेशन 25 लाख से ज़्यादा है, मतलब दिल्ली की पॉपुलेशन 25 लाख से क्या है आपकी, ज़्यादा है। ठीक है, और ये भाई साहब कंपनी में काम करते हैं, तो अगर ये कंपनी में काम करते हैं तो ये सीधी सी बात है, गवर्नमेंटेड हो गए कि नॉन गवर्नमेंटेड हो गए? सर कुछ नहीं दिया है, क्या मानेंगे, नॉन गवर्नमेंटेड हो गए। आगे क्या कह रहा है, आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनकी जो सैलरी है, ध्यान से देखिएगा, इनकी जो क्या है आपकी सैलरी है वो है आपकी पाँच हज़ार रुपया पर मंथ।
इनका जो डीए है वो है आपका दो सौ पचास रुपया पर मंथ। इनका जो इंटरटेनमेंट अलाउंसेस है वो क्या है आपका तीन सौ रुपया पर मंथ। इनका जो बोनस है जो कंपनी इनको दे रही है वो है आपका कितना, चार हज़ार रुपया। और आगे क्वेश्चन कहता है कि cost of furniture, cost of furniture वो है आपका बीस हज़ार रुपया, ठीक है। और ये जो फर्नीचर है ये आपका मालिक का ही है। ये फर्नीचर किसका है, मालिक का मतलब एम्प्लॉयर का है। अब आपसे क्वेश्चन कहता है कि calculate the rent free accommodation facility, calculate the taxable value of rent free accommodation facility, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गया। आइए अब हम देखते हैं। तो देखो, जब आप Rent Free Accomodation निकालोगे, rent free, rent free accommodation करोगे तो आप अपने मन में सबसे पहला सवाल क्या लाओगे कि सर एम्प्लॉय गवर्नमेंटेड है या नॉन गवर्नमेंटेड है? एम्प्लॉय क्या है, गवर्नमेंटेड है या नॉन गवर्नमेंटेड, अपने आप से सवाल पूछोगे आप। तो आपने पता किया कि सर जो हमारा एम्प्लॉय है वो क्या है आपका, नॉन गवर्नमेंटेड है। तो अगर नॉन गवर्नमेंटेड है तो फिर ये पूछना कि सर घर का मालिक कौन है, सर ओनर ही है, मतलब एम्प्लॉयर ही है। तो अगर एम्प्लॉयर है तो आबादी पूछो, क्या पूछो, आबादी पूछो, ठीक है। तो आबादी यहाँ पे दिख रही है कितना, पच्चीस लाख। तो जो हमें कैलकुलेशन करना है वो क्या कैलकुलेशन करना है, सात परसेंट, दस परसेंट या पंद्रह परसेंट? पंद्रह परसेंट, यानी fifteen percent of salary, fifteen percent of क्या, सैलरी। और सैलरी का मतलब मैंने क्या बताया था, सैलरी का मतलब मैंने बताया था क्या, बेसिक सैलरी, डीए, फिर क्या था कमीशन, फिर क्या था बोनस, और फिर क्या था ऑल टैक्सेबल अलाउंसेस, यही था ना। तो बेसिक सैलरी बताओ कितना है, पाँच हज़ार गुणे बारह, बारह पंचे क्या हो गया साठ। डीए कितना है ढाई सौ, तो ढाई सौ गुणे बारह कितना आ जाएगा तीन हज़ार। फिर उसके बाद कमीशन कितना है आपका, कमीशन कहीं दिया है नहीं दिया तो नील लिखो, ठीक है। और उसके बाद बोनस, फिर क्या दिया है बोनस, तो बोनस में नहीं ये क्या था तीन सौ रुपया क्या था फिर आपका इंटरटेनमेंट अलाउंसेस, अच्छा ठीक है। अच्छा फिर उसके बाद आपको बोनस दिया है, बोनस कितना है चार हज़ार। अच्छा ये गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है नहीं, नॉन गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है, और नॉन गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय को मिलने वाला इंटरटेनमेंट अलाउंसेस पूरी तरीके से क्या होता है, टैक्सेबल होता है, पूरी तरीके से क्या होता है, टैक्सेबल। तो इंटरटेनमेंट अलाउंसेस इसके लिए क्या होगा, टैक्सेबल होगा। कितना, तीन सौ बारह महीने का ना, तो तीन सौ गुणे बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस सौ रुपया। अब इन सबको आप जोड़िए, आपका salary for rent free accommodation आ जाएगा। जोड़िए कितना आएगा बेटा, साठ तीन तिरसठ, और तिरसठ में चार जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, सिक्सटी सेवन ना, और सिक्सटी सेवन में थ्री और जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, seventy, seventy thousand six hundred, है ना। तो आप यहाँ पे जो आपकी सैलरी आई है वो कितनी आ गई है, seventy thousand six hundred, right. अब इसका पंद्रह परसेंट निकाल लीजिए आप, सत्तर हज़ार छः सौ का पंद्रह परसेंट कितना आएगा बेटा, सत्तर हज़ार छः सौ का पंद्रह परसेंट, सत्तर हज़ार छः सौ का पंद्रह परसेंट कितना आ गया आपका, दस हज़ार पाँच सौ नब्बे प्लस प्लस अब इसमें एक चीज़ और थी बेटा कि आपको कॉस्ट ऑफ फर्नीचर भी दे रखा है, और फर्नीचर का मालिक भी कौन है, एम्प्लॉयर। It's mean अभी इसमें आपको और ऐड करना है क्या, डेकोरेटेड पोर्शन और ऐड करना है। तो डेकोरेटेड पोर्शन क्या कहता था कि टेन परसेंट, क्या कहता था, टेन परसेंट कॉस्ट ऑफ फर्नीचर, यानी बीस हजार का डेकोरेटेड फर्नीचर या डेकोरेटेड हाउस लिख लो यहाँ पे। तो बीस हजार का दस परसेंट यानी कितना हो जाएगा ये आपका दो हज़ार। अब जोड़ लीजिए, आपका टोटल Rent Free Accomodation आ जाएगा, कितना आ गया, बारह हज़ार पाँच सौ नब्बे। यही है आपका क्या, rent free accommodation, R F A. बताइए समझ में आया कि नहीं आया? बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल है। बस अगर आपको मीनिंग ऑफ सैलरी पता है तो हो जाएगा क्वेश्चन, इस बात की गारंटी है। और अगर आपको मीनिंग ऑफ सैलरी नहीं पता है, ठीक है, तो सबसे पहले सारे रूल को आप पढ़ो, फिर जाके आप क्वेश्चन क्या करो, सॉल्व करो, ठीक है। अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, इजाज़त दीजिए मुझे, जय भोलेनाथ।